भारत में रीटेल सेक्टर में जबरदस्ट डिमांड है कुश्मेन एंड विक फीड की रिपोर्ट के मताविक अगले 4-5 साल में साड़े 5 करोड वर्क फीड विटेल स्पेस की मांग बन रही है रिपोर्ट की बारी क्यों पर कुश्मेन एंड विक फीड के minimum demand आप बता रहे हैं Pan India minimum demand से क्या आश्य है और किस तरह की opportunities आपको देख रहे किस तरह से रिटीव शिफ्ट होता देख रहा है रिटीव चेंज होता देख रहा है एक बर explain देख जो आज 60 million square foot mall है जो grade है यह सारे grade a mall है जो single ownership है और अच्छा experience create करते हैं तो उन में से 8-10% spaces ऐसे होंगे जो redundant हो जाएंगी तो actually जो 60 million square foot अभी है उसमें 5-6-7 million जो होंगे वो अब उस चीज को service नहीं कर पाएंगे जिसके हमारी जुरुवत है तो actually 55 million है यह 60 million के ऊपर चाहिए और आप एक समझें कि हमने लास्ट 70-72 साल 75 साल हो गए है हमने इस इतने सालों में अभी 60 million बनाया है तो आप imagine करी है जो हमने भी बनाया है उत्ता हम को अगले 4-5 साल में बनाना है इसमें मेरा सवाल क्योंगा सर कि जो आपने डेटा दिया है 55 million square feet million square feet की लगभग 5 साल में जरूत पड़ेगी यह job opportunity के लिए बहुत बड़ा factor होगा क्या key factors हैं जो इसको आगे बढ़ता हुआ देख रहे हैं हलाकि काफी कुछ आपने बता है लेकिन job के लिहाज से job opportunities के लिहाज किस तरह का changes आपको देखे हैं जो job opportunity तो जो mall होता है यह technology play तो वहां आ रहा है like every industry की तरह but यह बहुत ही human consumer और जो job opportunity है वहां बहुत ज्यादा बनती है क्योंकि आपको it's a it's a human touch कोई data आपने सो इसमें जो हम हमें दिखता है कि हर एक million square foot के mall में करीब करीब करीबन आपके करीब करीबन 200-500-300 लोग direct आते हैं और फिर indirect जो होते हैं वो इसके 10 times होते हैं क्योंकि आप सारी चीजें as an owner खुद नहीं करते हैं आप इसको outsource करते हैं तो हर अब करेंग मौल में जो ऊनर होता है वह direct 200-500 जोब्स क्रियेट करता है और उसका 10 टाइम्स जो होता है वह outsource करता है कि आप कि अ